हेई गाइस दिस सार्तक एंड, यू आर वाचिंग मोटेक्स टेक्स वागे दोस्तों आप सभी का एक और नई वीडियो के लिए तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे अगर हम अपने सिस्टम को यार शटडाउन ना करे यानि की अगर हम शटडाउन ना करते हो अपने सिस्टम को डिरेक्ली आफ कर दे अब जैसे मेरे पीछे मेरा PC on है अगर मैं directly इसकी power cable हटा दू और चलता बनो कियार कौन करे बाई shutdown सीधा बंद करो चल दो तो अगर हम ऐसा करते हैं तो हमको क्या दिक्कते आ सकती है किन-किन problems को हमें face करना पड़ सकता है इनी सब चीजों के बारे में इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे तो चले उस तो फटापट से इस वीडियो का हम शुरू करते हैं सो गैज यार मेरे चानल के उपर ऐसे ही PC related content के बारे में ही बात करे जाती है तो गर आप लोग अब इंटरस्ट है ऐसे ही PC related content के अंदर तो definitely गरो हमारे चानल को subscribe साथ ही में बास बेल अकन को भी ताकि मैं future में जो भी नहीं भी डालूँगा मिल जाएगी आप लोग को उसके instant notification अब हम बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं मारे में टॉपिक के बारे में सबसे पहले मैं आप लोगों कुछ चीजे बता देता हूँ जैसे कि जब हम अपने Windows को shutdown करने जाते हैं अपना जो start button होता हम उसके उपर click करते हैं फिर हम जाते हैं power वाले button के उपर फिर हमें कुछ दूसरे options दिखाए देते हैं shutdown, restart, hibernate और sleep जातर mostly यही चार हमें options देखने को मिलते हैं आपके में कोई और आता हो तो पता नी मेरे में तो भाही यही चार आते हैं इनका मतलब क्या होता है shutdown का तो आप लोग को मतलब यह directly पता हिए कि जितने भी यह बैग्रांड में हमारे processes run कर रहे होते हैं वह सारी चीज़े आफ हो जाती है और मतलब अगर कोई भी चीज running होती है तो उस चीज़ को पहले जो हमारा system है उस चीज़ को पहले off करता है फिर overall जो पूरा system है वो एक साथ off होता है फिर हमारे जो hardware होता है उसको instructions दिये जाते हैं कि भाई off हो जाओ बंद हो जाओ ठीक है जितने भी process चल रहे हैं उसे बंद कर दो safely और सारी चीज़े जो भी है उन सब को safe करते हुए बिल्कुल off हो जाओ और हमारे जो restart होता है उसका मतलब यह होता है कि पहले shutdown होगा फिर दुबारा restart हो जाएगा तो हम को restart कहा जाते है और sleep का मतलब यह होता है अगर आप laptop यूज़ करते तो उसके अंदर जो sleep mode है वो काफी ज़दा help करेगा आपकी battery को बचाने के लिए अगर आपका जो system है ठीक जाएगा और background में आपकी windows जो है वो चलती रहेगी बट आपका जो पूरा hardware है वो लगभग off हो जाएगा काफियत तक ठीक है तो यह होता है sleep mode के अंदर hibernate में क्या होता है आपने जहां पर अपनी windows को छोड़ा होता है वो as it is बंद हो जाती फिर आप जब दुबारा computer को start करोगे तो as it is आपने जहां छोड़ा होता है वो वहीं पर ही आ जाता है इसको हम hibernate कहते हैं और अब बात करते हैं कि अगर हम directly off कर दे हमारी system को shutdown ना करे shutdown में मैंने आपको समझा दिया ना सारे जितने भी background में process चल रहे होते हैं वो सारे पहले बंद होते हैं फिर अगर आप आपने मान लीजे आप किसी चीज़ के उपर काम कर रहे हो मान लीजे आपको एक warning देगा कि shutdown करने से पहले इसको save करना है तो कर लो नहीं करना तो directly off आप आप आजाएगा कि इसको save कर लो अगर आपको save करना हो तो आप कर लोगे लेकिन अगर आप shutdown नहीं करोगे तो ये वाला option आप लोगो देखने को नहीं मिलेगा और directly off कर दी और मान लीजे आप कुछी चीज़ के उपर काम कर रहे थे और आप उसको save करना भूल गए तो background में बहुत सारी चीज़े हमारी run कर रही होती है जैसे हमारी बहुत सारी applications है जो कि आप अपने system के इंदर install कर रही होगी वो सारी चीज़े यार background में run होती रहती है कुछ ना कुछ processing कर रही होती है तो वो अगर हम directly बीच में cut कर देते है एकदम power तो वो बीच में stuck हो जाती तो कई बर क्या होता है जातर वैसे दिक्कत तो नहीं होती इस चीज़े के अंदर वो normally वापस चल जाती है बट कभी-कभी ऐसा होता है कि वह वाला जो software है वो crash कर जाता है फिर बाद में उसके कोई ना कोई file corrupt हो जाती है कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता है फिर वो software के अंदर ह 99% ऐसा नहीं होता बट हो जाता ऐसा कि भाई आपकी Windows जो है वो ही corrupt हो जाएगी आप फिर अपना जब Windows को start करोगे दुबार अपना PC on करोगे अगली बार वो on ही नहीं होगी Windows corrupt हो चुकी होगी या फिर वो repairing mode के अंदर चली जाएगी या फिर आपको BSOD error आ सकता है या कुछ इस तरह की आपको error आ सकती है और BSOD हम कहते है blue screen of death को या फिर आपने अगर chrome browser या फिर किसी और browser के अंदर आपने अपना कोई download के लिए कुछ लगा रखा है तो वो downloading बीच में रुख सकती है तो वो file पूरी corrupt हो जाएगी फिर आपको दुबारा से उस चीज को download करना पड़ आपने तब off कर दिया अपने तो भी background में चीज़े चल रही होती है तब भी हमको जो है दिक्कत आ सकती है हमारी जो कुछ files है वो corrupt हो सकती है Windows की अगर हम directly off करते थे हमारी system भो ढंक से shutdown ना करे तो और हो सकता है अगली बार हमारी Windows चल ही ना पाए कुछ errors आ जाए कुछ भी द आपने system पर सीधा off कर दिया क्या जा रहा है तो मैंने यह चीज़ कई बार जेली है ठीक है फिर आम में क्या करना हो तो Windows को दुबारा इंस्ट्रॉल करना पड़ जाता है क्योंकि Windows हो चुग है corrupt तो यह दिक्कत से अगर आपको बचना है तो भाई कायदे से shutdown क्या करो एक मिन लगी और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर से अर लाइक कर देना अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से अर शेयर करते ना मैं मिलूँगा आप लोग उस एक और नए वीडियो में तब तक के लिए ठैक्स वाचिंग और आप लोग सोच रहोगे मैं आप स्र इसमें क्यों बैटर क्या रही टीशिट अच्छी लग रही है